नमस्कार, आप सबका स्वागत है कक्षा द्वितीय के विषय संस्कार सौरभ की इस कालांश में। पिछले कालांश में हमने गीत का दोहरान किया था, कितना सुंदर, कितना प्यारा देश हमारा। इसी कड़ी को अब हम आगे बढ़ाएँगे। पहले हम दो अंतरे कर चुके हैं, अब आगे के दो अंतरे हम आज करेंगे। गीत की पंक्ति है, कंचन सातन केश सुनहरा, धोए चरण को सागर गहरा। कंचन सातन मतलब जो भारत देश, इसका जो विशाल मैदानी भाग है, पहाड़ हैं, पठार हैं, नदियाँ, ये भारत माता का तन, शरीर है, जिसमें फ़सलें लहलहा रही है, सुंदर पकी हुई फ़सलें सोने की तरह लहलहा रही हैं, ऐसा भारत माता का शरीर है। धोए चरण को सागर गहरा। भारत माता के जो द, भारत देश का जो दक्षिणी भाग है, वहाँ पर विशाल सागर धरती माता के चरणों को धो रहा है। लहरों ने जिसको ललकारा, लहरों ने, यहाँ पर लहरों का मतलब है देश विदेश से आए हुए दुश्मनों ने जिस देश को बार बार ललकारा है और उस देश ने हर बार उनको करारा जवाब दिया है, ऐसा हमारा देश है। आगे की पंक्ति है, सारे जगत में इसकी जय हो। सारे जगत में यानी पूरे विश्व में, पूरी दुनिया में इस देश का लोहा माना जाए, इसका जन जन सदा अभय हो, इस देश का हर प्राणी हमेशा विजयी हो। सुर नर मुनि सब यही उचारा। सुर इंसान, देवता, सुर देवता, नर यानी लोग, मुनि यानी ऋषि मुनि, उन सबने यही चाहा है, यही गुणगान किया है। कितना सुंदर, कितना प्यारा देश हमारा। हमारे देश की ऐसी एक बहुत ही अमिट छाप जो इस गीत में बताई गई है। आप इस गीत को याद करें और इन पंक्तियों को पूर्ण करें। ये देखिए, मैंने यहाँ पर जो पंक्तियाँ अभी आपको बताई है उन्हीं को अधूरा रखा हुआ है। इन पंक्तियों को आप पूर्ण करें। धन्यवाद।